Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम थोड़े लंबे समय के बाद मैं वीडियो को शूट कर रही हूँ। थोड़ी सी घर की परेशानियों की वजह से, थोड़ा सा समय ना दे पाने की वजह से वीडियो को शूट नहीं कर पाए और काफ़ी समय से मेरी कोई भी वीडियो आपको देखने को नहीं मिल रही थी। तो आज हम नई एक वीडियो के साथ आपके आगे फिर से हाजिर हैं। तो आज की वीडियो में हम जो घर की सबसे बड़ी समस्या हम गृहिणियों को हो जाती है वो है गैस का जो चूल्हा है उसको किस तरह से साफ़ किया जाए, जो बहुत गंदा हो जाता है और उसकी साफ़ सफाई करना हमारे लिए बहुत मुश्किल हो जाता है। उसके लिए हमें बाज़ार में काफ़ी पैसे दे कर के उसको साफ़ करवाना पड़ता है। तो आज हम इसी समस्या के लिए इस वीडियो को शूट कर रहे हैं। तो आज मैं अपने किचन के सफाई करते हुए मैंने गैस के चूल्हे को साफ़ किया, तो मैंने सोचा कि अपने व्यूवर्स के साथ इस वीडियो को शेयर किया जाए ताकि सभी की हेल्प हो सके, क्योंकि ज़्यादातर लोग डरते हैं गैस की सफाई करने से, तो इसमें कोई इतनी ज़्यादा डर की बात नहीं होती है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। आज की वीडियो में हम ये सबसे पहले यह आप देखिए हमारा चूल्हा, जो लगभग वैसे तो साफ़ दिखता है लेकिन ये काफ़ी सारी इसमें गंदगी हो जाती है। जैसे ये नोब वगैरह होते हैं, आटा जब खाना बनाते हैं तो आटा वगैरह इसमें लग जाता है, काफ़ी सारी चीज़ें इसमें चली जाती है जो डेली हम साफ़ नहीं कर पाते हैं। और चाय दूध कुछ ना कुछ हमारी गैस पर पकाते हुए निकल ही जाता है, जिसकी वजह से ये यहाँ पर नीचे जो है हमारे काफ़ी इसमें गंदगी हो जाती है। चाहे कितना भी साफ़ कर लो लेकिन थोड़ी-थोड़ी सभी के किचन में ये प्रॉब्लम हो जाती है। तो आज हम इसको साफ़ करेंगे। अब इसके लिए मैंने थोड़ा सा इसको पहले पानी लगाया है ताकि इसका जो मैल है वो थोड़ा सा गल जाए। अब हम इसको पूरे को खोलेंगे, लेकिन इन सभी से पहले सबसे पहले अपनी सावधानी के लिए हम गैस के सिलेंडर को नीचे से ऑफ़ कर देंगे। उसके बाद हम इसकी दूसरी कार्रवाई को करेंगे। तो सिलेंडर को मैंने कर दिया है नीचे से बंद, और अब मैं अपने चूल्हे के ये बर्नर्स वगैरह इन सबको उतार करके अब इसकी मैं किस तरह से सफाई करेंगे उसको दिखाऊंगी, जो हम बड़े आराम से और आसानी से घर पर कर सकते हैं। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। उसके लिए घंटी का बटन अवश्य दबा लीजिए। तो अभी हम इस चूल्हे को जो बर्नर्स वगैरह है ये सभी उतार लेते हैं एक एक करके। हमारी जो घर की जो गृहिणियाँ होती हैं वो ऑलराउंडर होती हैं और वो सभी कामों को कर सकती हैं। तो इसलिए आप सभी के साथ में इस वीडियो को शेयर कर रही हूँ ताकि जो भी गृहिणियाँ, जो भी हाउस वाइफ्स हैं वो इस काम को करने में अगर घबराती है, डरती है तो वो इस चीज़ को भूल जाएं और इसको बड़ा इजीली हम साफ़ कर सकते हैं। तो इसके लिए हमने, आप वीडियो को देखते जाइए, इन सभी चीज़ों को, बर्नर्स को हमने निकाल लिया है, जो इसकी जाली वगैरह है इनको निकाल लिया है। अब हम इसको खोलेंगे। जो ये वाला हिस्सा होता है ये नीचे इसके पेंच दिए होते हैं, इसको हम हाथ से भी खोल सकते हैं, लेकिन कुछ लोगों के ये ज़्यादा टाइट हो जाते हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा लंबे समय तक अगर इसकी सफाई नहीं की जाती है तो ये गंदगी की वजह से जाम हो जाते हैं। तो उस सिचुएशन में यहाँ पर हम थोड़ा सा अगर इसके ऊपर सिरका डाल देंगे तो वो गल जाते हैं। लेकिन मेरे बर्नर्स को मैं लगभग साफ़ करती ही रहती हूँ तो इसलिए जाम नहीं है ये। तो ये देखिए फिर भी कितना गंदा है और इसकी वजह से हमारे जो गैस है वो बर्तनों को काला भी करती है। किसी किसी की गैस जल्दी बंद हो जाती है, कम करो तो बंद हो जाती है, और चाहे नया सिलेंडर लगा हो चाहे पुराना लगा हो वो काला करती है बर्तनों को। तो ये इतना गंद इसमें जमा हुआ इसीलिए वो काली करती है। तो हमने सभी को तीनों इसके जो गैस के बर्नर्स हैं इन तीनों को खोल लिया है और खोलने के बाद हम इसको अभी हम इसको सिंपल पानी में ही डाल देंगे। आप चाहें तो इसके अंदर थोड़ा सा विनेगर और सर्फ भी डाल के रख सकते हैं, उससे इसकी गंदगी बहुत अच्छे से साफ़ हो जाएगी। लेकिन मैं इसमें केवल सिंपल पानी ही डाल करके रखूँगी ताकि इसकी जो गंदगी है वो गल जाए, क्योंकि मैं समय समय पर इसको लगभग करती रहती हूँ साफ़, तो ज़्यादा गंद नहीं होता है। फिर भी अगर आप बिल्कुल नए जैसा बनाना चाहते हैं तो इसके अंदर थोड़ा सा सर्फ और विनेगर मिला सकते हैं। और अब हम इसको पानी में भिगो करके रख देंगे एक तरफ ताकि इसकी गंदगी गल जाए, और तब तक हम चूल्हे की और बाकी चीज़ों को साफ़ कर लेते हैं। तो अब हम आ जाते हैं चूल्हे पे। चूल्हे की तरफ आके अब हम इसको देखते हैं, नीचे से हम उठा के देखेंगे तो नीचे की तरफ से मेरा तो चूल्हा इतना गंदा नहीं है खैर, क्योंकि मैं पहले इस पर थोड़ा सा कपड़ा लगा चुकी हूँ, लेकिन कुछ लोगों के ये बहुत ही ज़्यादा गंदा और काला हो जाता है, तो उसको साफ़ करना कोई ज़्यादा मुश्किल काम नहीं है। इसको हम जैसे नॉर्मली जिस कपड़े से बर्तन साफ़ करते हैं उस बर्तन साफ़ करने वाले झामे के साथ या जो भी आप यूज़ करते हो, स्टील वाले के साथ या दूसरे के साथ, जिस तरह से हम बर्तनों को साफ़ करते हैं उसी तरह से इस चूल्हे के ये सभी पार्ट्स को हम इस तरह से साफ़ करेंगे, क्योंकि चिकना और सब्जी वब्जी के जो निशान होते हैं उसकी वजह से ये सारा जम जाता है। तो सारे पार्ट्स को हम बड़े अच्छे से सर्फ के साथ रगड़ रगड़ के हम इसको साफ़ कर लेंगे और ये सभी दाग धब्बे जो है आसानी से निकल जाते हैं। और अगर कोई ज़्यादा ज़िद्दी दाग होते हैं तो उनको हम जो लोहे का जो स्टील वाला बर्तन साफ़ करने वाला जामा है उसकी सहायता से भी हम इनको साफ़ कर सकते हैं। और जो भी इसके स्क्रू वगैरह हैं इन सभी को हम अच्छे से साफ़ कर लेंगे ताकि ये हमारे टाइट ना हो। तो ये सारी चीज़ें बड़ी अच्छे से साफ़ हो जाती हैं। तो इस तरह से हम करते करते देखिए अपनी पूरी गैस की सफाई अपने आप से कर सकते हैं और इसके लिए हमें बाज़ार में लोगों को पैसे देने की कोई ज़रूरत नहीं होती। तो अच्छे से ये देखिए बिल्कुल सारा साफ़ हो गया है। और अगर आपको लगता है कि ये कुछ ज़िद्दी दाग हो जाते हैं इस तरह के बर्तनों के ऊपर तो उसको हम थोड़ा सा विनेगर के साथ भी साफ़ कर सकते हैं। लेकिन नॉर्मली अगर थोड़ा बहुत एक आधा दाग रह भी जाता है तो कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं होती है, थोड़ा बहुत तो नीचे रह जाता है। तो लेकिन मोस्टली ये सारे अच्छे से साफ़ हो जाते हैं। ये देखिए स्टील के ब्रश के साथ अगर मैं कर रही हूँ तो ये और भी अच्छे से साफ़ हो गए हैं। और इसके बाद हम इसको अच्छे से धो देंगे, यानी गीले कपड़े से इसको साफ़ कर लेंगे। और यदि आप गैस की जो पाइप है, पाइप को निकाल सके तो और भी अच्छा है। पाइप को निकाल करके अगर हम यूज़ कर, इसको स्टोव को साफ़ करते हैं तो इसको हम डायरेक्ट पानी के नीचे अच्छे से जिस तरह से बर्तनों को मांजते हैं इस तरह से मांज धो करके भी रख सकते हैं। लेकिन इसमें एक ध्यान रखना होता है कि जो इसकी छोटी छोटी सी पिन होती है जिसमें से गैस आती है चूल्हे में, उसमें पानी नहीं जाना चाहिए। इसीलिए हम इसी तरह से सूखे से गीला सूखा करके ही इसको धो लेते हैं। तो अब ये देखिए हमारा चूल्हा जो है नीचे से बिल्कुल अच्छे से साफ़ हो गया। ये पाइप वाइप सभी हम अच्छे से साफ़ कर लेंगे। तो वीडियो अगर आपको पसंद आ रही हो तो एक लाइक का बटन अवश्य दबा दीजिए और नए हैं चैनल पर तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। तो ये देखिए हमारा चूल्हा जो है लगभग साफ़ हो गया है। तो गैस का जो पाइप है, इस पाइप का विशेष ख्याल रखें। ये देख लें कि अगर इसको मुड़ने में परेशानी है तो इसको अपनी सुविधा के अनुसार आप रख लें अच्छे से।
और बीच में एक बार और मैं ये दोहराना चाहूँगी, अगर आप भूल जाएं तो गैस के सिलेंडर को नीचे से ज़रूर बंद कर लीजिए, क्योंकि कोई भी रिस्क लेना हमारे लिए ठीक नहीं होता गैस के लिए। तो ये देखिए हमारा गैस का चूल्हा नीचे से, अब नीचे की इसकी cleaning लगभग हो गई है। थोड़े बहुत जो निशान रह जाते हैं उसको मैं मैटर नहीं करती, थोड़ा बहुत रह जाता है, कोई ऐसी बहुत ज़्यादा बड़ी बात नहीं है। लेकिन कुल मिलाकर के पहले के मुकाबले हमारा चूल्हा जो है नीचे से साफ़ हो गया है। ज़िद्दी दाग में हमने लगभग साफ़ कर दिए हैं। तो अब हम ऊपर से इसकी सफाई करेंगे। ऊपर से भी ये तो लगभग डेली ही सभी का हो जाता है साफ़। अब बारी आती है जो इसके नॉब्स वगैरह होते हैं, इन नॉब्स के अंदर काफ़ी गंदगी जमा हो जाती है, क्योंकि इनके अंदर जैसे हम रोटियां लगाते हैं तो सूखा आटा डल जाता है, कुछ तलते हैं तो उसमें से तेल वेल वगैरह जम जाता है, तो इनको हर रोज़ साफ़ करना मुश्किल होता है। तो इसके लिए अब हम इनको पेचकस की सहायता से ही यहाँ पर इसका पेंच दिया होता है, इसको हम खोल लेंगे और ये आसानी से खुल करके निकल जाता है। तो ये देखिए इस तरह से हम इसको खोल लेंगे और ये देखिए बाहर आ गया है। और इसके नीचे भी सफाई की ज़रूरत है। ये देखिए कितना इसमें गंदा हो चुका है। ये दो वाले जो मेरे बर्नर्स हैं ये ज़्यादा यूज़ में आते हैं, तो ये लगभग ऊपर ऊपर से साफ डेली हो जाते हैं। ये कम यूज़ में आता है तो इसमें थोड़ी ज़्यादा गंदगी जमी हुई है। तो जो जमी हुई गंदगी है इसको हम इस तरह से रगड़ के साफ़ कर लेंगे। थोड़ी सी जो ऊपर ऊपर से उतरने की होती है वो इस तरह से उतर जाती है मोटी मोटी। उसके बाद हम इसको अच्छे से क्लीन करेंगे। तो ये देखिए कितना इसमें मैल जो है वो जमा हुआ था, इसको हमने पेचकस की सहायता से उतार दिया है। अब हम इसको अच्छे से क्लीन करने के लिए ये देखिए गंदगी नीचे देखिए कितनी गंदगी आ गई है इसमें। तो कोशिश करें कि इतनी गंदगी ना जमा होने पाए, पर फिर भी हर रोज़ के काम करते हुए इतना समय हमें नहीं मिलता है कि इतने अच्छे से हम cleaning कर सकें। तो इसको हम गीले सूखे कपड़े से साफ़ करेंगे तो ये बिल्कुल अच्छे से साफ़ हो जाता है। और अगर ज़्यादा जमा हुआ मैल है तो थोड़ा सा सर्फ का जो स्टील वाला बर्तन साफ़ करने वाला जामा है उससे, या टूथब्रश जो हमारा सबसे बड़ा हेल्पर है, टूथब्रश को लेकर के हम इसको उसके साथ साफ़ कर सकते हैं। और एक गैस साफ़ करने वाला ब्रश भी मार्केट में मिलता है, अगर आप उसको ले सकें तो आप उसको ले सकते हैं, नहीं तो इस तरह से जो हमारे वेस्ट टूथब्रश होते हैं वो ऑलराउंडर होते हैं, सभी कामों में वो बड़ा अच्छा हमारा साथ दे देते हैं। तो मैंने पुराने इस ब्रश की सहायता से ये देखिए इसको रगड़ के साफ़ कर लिया है और ये देखिए हमारा ये बिल्कुल अच्छे से साफ़ हो गया है।
इसी तरह से हम बाकी के भी दोनों बर्नर्स को, दोनों नॉब्स को साफ़ कर लेंगे। तो इसके साइड से भी हम इसकी मैल को निकाल लेंगे। अब थोड़ा सा सूखा कपड़ा इसको हम लगाएंगे तो ये एकदम से चमक जाएगा। और इसी तरह से इसके जितने भी पार्ट्स हैं उसको हम साफ़ करेंगे। इस तरह का ये हमारे पास गैस साफ़ करने का स्पेशल ब्रश होता है। अगर आपके पास हो तो आप इसके साथ भी इसको साफ़ कर सकते हैं, लेकिन इसके साथ साफ़ करने से इसमें थोड़े से स्क्रैचेस ज़्यादा पड़ जाते हैं, क्योंकि इसके जो ब्रश होते हैं वो पीतल से बने होते हैं, यानी वायर जो इसमें लगी होती है ये कोई स्टील या कोई पीतल इस तरह की ही वायर का बना होता है। ज़्यादा ज़िद्दी मैल होती है तो उसको इसके साथ रगड़ लीजिए, और नहीं तो टूथब्रश सबसे बेस्ट है क्योंकि वो हर जगह पर चला जाता है। तो ये देखिए मोटा मोटा उसे करके अच्छी बारीकी से हम टूथब्रश से कर लेंगे। तो इन सभी नॉब्स को आपका चाहे दो चूल्हे वाला बर्नर हो या तीन वाला हो या चार वाला हो, इन सभी को हम इसी तरह से साफ़ कर लेंगे। किचन की सफाई करना एक बहुत बड़ा काम रहता है हम सभी के लिए। तो अगर हमें थोड़ी सी इस तरह से सहायता मिल जाती है तो हम अपने काम को बड़े अच्छे से कर सकते हैं और हमें दूसरों के ऊपर डिपेंड नहीं रहना पड़ता है। तो चलिए अब हम अगले स्टेप की तरफ चलेंगे। तो इतना ये सब साफ़ करने के बाद अब हम इसके जो ये काले नॉब हैं उनको साफ़ करेंगे। ये तो देखिए हमारे ये सारे साफ़ हो गए हैं। अब हम इनको लेंगे और यही वाला ब्रश या आपके पास इससे भी छोटा कोई पतला ब्रश हो तो आप उसकी भी सहायता ले सकते हैं। जो जिस डिश वॉशर से हम अपने बर्तनों को धोते हैं, मांजते हैं, उसी की सहायता से थोड़ा सा गर्म पानी अगर ले लें तो ये जल्दी साफ़ हो जाते हैं। उसके साथ हम इन ब्रश के साथ इसको बड़े अच्छे से रगड़ रगड़ के इन सभी को मांज लेंगे। इनको धोने में, मांजने में कोई परेशानी नहीं आती है और अगर इसमें पानी चला जाता है तो उससे कोई दिक्कत नहीं आती है। इनको अच्छे से धो के ब्रश के साथ हम इसको धूप में सुखा लेंगे या फिर सूखे कपड़े से भी साफ़ रख सकते हैं। और अगर आपके पास टाइम हो तो आप ऐसे भी इसको रख देंगे तो थोड़ी देर में ये सूख जाते हैं। तो ये देखिए अंदर बाहर से हमने इनको अच्छे से क्लीन करना है। तो मेरे पास यहाँ पर गर्म और ठंडा दोनों ही पानी मेरे टैप में चलता है, तो मैं गर्म पानी का मिक्सचर सा लेकर के इनको साफ़ कर रही हूँ।
क्योंकि गर्म पानी से जल्दी साफ़ हो जाते हैं। तो ये देखिए तीनों के तीनों जो ये नॉब हैं हमारे बिल्कुल एकदम से क्लीन हो गए हैं और हमारा ये जो टूथब्रश है ये ऑलराउंडर है और यही जिंदाबाद है। इसी की सहायता से हम अपने सभी छोटे बड़े कामों को अच्छे से निपटा सकते हैं। तो अब अगली बारी आती है इन नॉब्स को साफ़ करने के बाद। अब नंबर आता है ये जो हमारे बर्नर्स हैं जिनको हमने भिगो करके पानी में रखा हुआ है। ये देखिए इसकी जो मैल है वो गल गई है। अब हम इसको भी इसी ब्रश के साथ कर सकते हैं, नहीं तो जो हमारे पास स्टील का जो बर्तन साफ़ करने वाला झामा होता है उसकी सहायता से हम इसको साफ़ करेंगे। तो ये देखिए इसका पानी कितना गंदा हो चुका था, एकदम से काला। तो इसको हम पानी को निकाल देंगे क्योंकि मैंने ये सिंपल पानी में ही डाल के रखे हुए थे। अगर आप इसको सर्फ और विनेगर के पानी में डिप करके रखते हैं तो उस पानी को बचा करके रखें और उसके अंदर बार बार इसको डाल करके साफ़ कर लें। तो मेरे पास ये जो गैस को साफ़ करने वाला ब्रश है, अभी मैं इसी के साथ इसको रगड़ के साफ़ कर लूँगी ताकि जो मोटी मोटी जो गंदगी है वो अच्छे से इससे निकल जाती है। और जो बारीक एरियाज होते हैं, जो ऐसे इसके अंदर की जो हमें सफाई करनी होगी, उसको हम टूथब्रश की सहायता से साफ़ कर लेंगे। तो ये देखिए तीनों के तीनों ही बर्नर्स को मैंने अच्छे से रगड़ के साफ़ कर लिया। और इसका ये जो पाइप होता है, ये देखिए अब बाकी टूथब्रश तो हर जगह पहुंच जाता है और इस टूथब्रश की सहायता से हम इसके अंदर के ये पार्ट्स को भी अच्छे से साफ़ करेंगे। और ये जो पाइप है जिस इसके अंदर भी ब्रश अच्छे से चला जाता है और इसके अंदर से भी ये cleaning कर देगा। और जो भी इसके अंदर मैल जमी होगी, ये देखिए इस तरह से इसके अंदर भी हम इसको डाल करके साफ़ कर लेंगे। और ये देखिए कितना इसके अंदर मैल है, तो ये सारा ही साफ़ हो जाएगा। तो ये मैंने थोड़े काफ़ी लंबे समय के बाद अपने गैस की सफाई कर रही हूँ, तो इसलिए मेरा काफ़ी गंदा हो चुका है इस टाइम। और ये सब मैं आपको दिखाने के लिए मैं बड़े लंबे समय से ये सोच रही थी कि गैस की सफाई का कोई वीडियो बनाते हैं, तो इसीलिए थोड़ा ज़्यादा गंदा हो गया। तो अब ये देखिए एकदम से हमारे जो बर्नर हैं वो बिल्कुल साफ़ हो गए हैं। आप चाहें तो इनको और ज़्यादा रगड़ के साफ़ कर सकते हैं, और अगर इसमें हम विनेगर और थोड़ा सर्फ मिला करके पानी में भिगो के रखते हैं तो ये इससे भी ज़्यादा साफ़ हो जाते हैं। लेकिन मुझे इतना ही काम अपना चलाना है तो मेरा काम इतने में अच्छे से हो जाएगा, क्योंकि मैं समय समय पर इनको करती रहती हूँ। तो जब थोड़ा सा गंदा होएगा फिर से साफ़ कर लेंगे। तो ये देखिए इस तरह से ब्रश के साथ रगड़ के या स्टील के उसके साथ हम सभी अपने बर्नर्स को साफ़ कर लेंगे।
तो वीडियो थोड़ा सा लंबा बन गया है क्योंकि सभी मैंने इसमें बारीकी से इसकी सफाई करना आपको दिखाया है। तो ये देखिए, बिल्कुल हमारे जो बर्नर हैं वो एकदम से साफ़ हो गए हैं। ये देखिए, थोड़ी बहुत क्योंकि जलता है तो जलने से भी बर्नर का कलर जो है काला हो जाता है। तो कुल मिलाकर के इनकी जो गंदगी है वो मोटी मोटी सब साफ़ हो गई है। अब बारी आती है इसकी जाली की। तो ये जाली मेरी जो है पीतल की है, क्योंकि मेरा जो गैस का चूल्हा है वो बीस पच्चीस पच्चीस साल पुराना है, तो इसलिए इनको कई बार बदला गया है। ये जालियाँ जल्दी ही ख़राब हो जाती हैं। तो जो स्टार्ट में शुरू शुरू में जो चूल्हे के साथ आती हैं वो पीतल की जालियाँ होती हैं ओरिजिनल, लेकिन जो बाद में ये लोग देते हैं पीतल का नाम दे कर के लोहे की भी आती है। तो ये मिक्स हैं, इसलिए इनको ज़्यादा अच्छे से ये अपना कलर साफ़ नहीं कर पाती हैं। तो ये मेरी एक थोड़ी सी मतलब जो ओरिजिनल पीतल की है वो थोड़ी अच्छी सी आपको साफ़ दिखाई देगी। बाकी जो दो हैं वो लोहे की उन्होंने दी हुई है, तो वो थोड़ी सी अच्छी साफ़ नहीं होंगी, वो काली काली दिखेंगी, पीतल जैसी नहीं दिखाई देती है। तो ये देखिए, ये छोटे वाली है और ये बीच वाला है। तो इनको भी हम इसी तरह से ब्रश के साथ साफ़ कर लेंगे। जैसा कि मैंने पहले भी कहा है कि टूथब्रश ऑलराउंडर है, उसी की सहायता से हम बड़े अच्छे से साफ़ कर सकते हैं। और देखिए कितनी गंदगी, कितनी मैल इन जालियों में से निकली है और ये हमारी जाली बिल्कुल साफ़ हो गई है। और किसी किसी की जालियों के छेद बंद हो जाते हैं, तो उसके लिए हम एक या तो इसके साथ पिन आती है, नहीं तो सेफ्टी पिन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, या जो हमारी बड़ी सुई होती है सिलाई वाली, उस सुई की सहायता से भी हम इन छेद को खोल सकते हैं। तो ये लीजिए, हमारी जालियाँ साफ़ हो गई हैं और अब गैस को हमने बिल्कुल चमका लिया है। तो मेरा ये इतना पुराना गैस का चूल्हा होने के बाद भी आज भी ठीक दिखता है, क्योंकि मैं इसको समय समय पर साफ़ करती रहती हूँ। तो अब ये मेरे जो नॉब हैं गैस के वो सूख चुके हैं और अब हम इनको इसके साथ लगा लेंगे उसी तरह से जिस तरह से हमने पेंच को खोला था। हाँ, यहाँ पर एक बात विशेष ध्यान देने की है कि जिस जिस तरह से हम जिस जिस चीज़ को जहाँ से खोलेंगे उसी तरह से उसको याद रखना है कि हमने वापस उसको उसी तरह से सा, साफ़ करने के बाद लगाना भी है। ये नहीं कि आप खोलते हुए ध्यान रखें और फिर लगाते हुए सोचें कि ये हमने कहाँ से निकाला था और कहाँ से लगाना है। तो एक एक चीज़ को ध्यान में रखते हुए हम इन सब चीज़ों को करेंगे।
तो ये देखिए मेरे नॉब जो है लग चुके हैं और ये मेरे बर्नर भी अब सूख गए हैं। तो पहले के मुकाबले काफ़ी साफ़ हो गए हैं। ये देखिए नए जैसे तो मैं इनको नहीं कहूँगी, लेकिन फिर भी पहले के मुकाबले काफ़ी साफ़ हो गए हैं। तो अब ये मेरे बर्तनों को काला नहीं करेगी। तो अब हम इनको सेट करेंगे। इनको सेट करने के लिए भी अभी बड़ी ही सावधानी से आप वीडियो को देखें और पूरा देखें, बीच में स्किप करके ना देखें, क्योंकि कई बार कोई भी चीज़ एक छूट जाती है तो वो अगली चीज़ को पकड़ना मुश्किल हो जाता है। तो ये जो मेरे पास पिन आप देख रहे हैं, ये गैस साफ़ करने का जो ब्रश है उसके साथ में ही मिली हुई है। तो इसकी जो ये नीचे जिसमें से गैस निकलती है वहाँ पर हम इसको सेट करेंगे। उससे पहले उसके अंदर हमें पिन के साथ उसको साफ़ कर लेना होता है, ताकि उसके अंदर अगर कोई मैल के कण हो तो वो साफ़ हो जाए और उसकी ब्लॉकेज दूर हो जाए। ये देखिए, जैसा कि अभी मैं आपको क्लोज़अप दिखा देती हूँ। ये नीचे एक छोटा सा इसका मुंह बना होता है, इसके अंदर हमें इस तरह से पिन को मारना होता है। अगर आपके पास इस तरह की बारीक पिन नहीं है तो पहले जो स्टोव चलते थे पुराने ज़माने के, उनकी जो पिन होती थी, या तो आप उस पिन को ले सकते हैं या फिर आप सिलाई वाली जो बारीक सुई होती है उसके साथ, या सेफ्टी पिन बारीक हो उसके साथ भी आप इनको साफ़ कर सकते हैं। और इस तरह से ये देखिए, बिल्कुल क्लोज़अप मैं आपको दिखा रही हूँ। इस तरह से अपने बर्नर को हमने सेट करना है। जिस तरह से निकाला था बिल्कुल ठीक उसी तरह से इसको हमने लगा देना है। और इस चीज़ को हमने पूरा अच्छे से अपना ध्यान रखना है कि ऊपर का पॉइंट इसके अंदर हो, पाइप जो है अंदर घुस जाए उसके, बाहर नहीं होना चाहिए बिल्कुल भी। ये देखिए इस तरह से पहले हम इधर से डालेंगे इसको, फिर दूसरी तरफ के इसमें डालेंगे इसको, स्क्रू टाइट कर देंगे बाद में। और इसी तरह से हम अपने तीनों बर्नर्स को अच्छे से सेट कर लेंगे। तो अब यहाँ तक का काम हमारा कंप्लीट हो गया है। ये देखिए बिल्कुल पूरी तरह से हमने इनको सेट कर दिया है तीनों को। अब इनके ऊपर हम इनकी जो जालियां हैं उन जालियों को रख देंगे और साफ, थोड़ी सी अभी गीली है तो इसलिए अभी इसमें गैस हम नहीं चला करके देखेंगे। जब ये थोड़ी सी सूख जाएंगी तब हम इसको जला करके देखेंगे। तो ये आज की हमारी वीडियो यहीं पर पूरी हो जाती है। तो आज मैंने आपको अपनी तरफ से पूरी बारीकी के साथ अपने घर पे ही गैस के किस तरह से सर्विस की जाए, किस तरह से गैस को साफ़ किया जाए सावधानी के साथ, वो दिखाया। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर अवश्य कीजिएगा और चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और अपने मित्रों और प्रियजनों को, आपके जो भी जानकार हैं उन सभी को मेरी इस वीडियो को शेयर अवश्य कीजिएगा ताकि सभी को इसका लाभ मिल सके। तो मिलते हैं इसी तरह की अगली किसी वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।